क्रेसी का कतल और डेमोक्रेसी को रूंदने पे तुली हुई है हमने आज तक आजादी के 77 साल में ऐसा जो सिस्टम है बीजेपी का जो बीजेपी ने एक ताना शाही का दूर चलाया हुआ है वो हमने कभी नहीं देखा आप प्रेस वालों ने भी नहीं कभी देखा कॉंग्रेस पार्टी के यारा बैंक खातूं को सीज कर दिया गया जूरिंग पार्लिमेंट एलेक्शन और कुसूर क्या था कि एक मीना हमने एकाउंट अपने सब्विट करने में डिलेक जिसका ज्यादा से ज्यादा जुर्माना जो है दस अजार रुपे है इंकम टेक्स के एक्ट के हिसाब से और बीजेपी क्या करती है एक तो एक सो पंद्रा पॉइंट थर्टी टू करोड हमारे एकाउंट उससे डिटेक्ट किया जाता है और सीधा बैंकों से उसको ट्रानस्फर किया जाता है गौवर्मेंट के खाते हैं जिसमें इन खातों में टोटल दो सो दस करोड था जिसमें एक सो पंद्रा करोड निकाल लिया और बागी जो एकाउंट से हो सारे सीज कर दिये ये तो कभी किसी दोर में ऐसा नहीं हुआ कि मैं अपोजिशन पार्टीज के आप बैंक खाते सीज कर रहे हो ताकि कोई पब्लिस्टी दे ना ये कंबेन कर पाए ना हम अपने कंडेटूं को कोई पैसा दे पाए तो ये मुझे लगता है कि ये हिटलर के दूर से भी बतर दूर घुजर रहा है इस मुलक में हमारे तो आज हम ये ही बात बताने वाले थे कल हमारे सीनियर लीडर सुनिया या इसी सी प्रेजिडेंट खड़के साब ने भी इसी बात पर प्रेस कांफर्स की थी 14 लाक रुपे जो डोनेशन है हमारे MPs का जो पैसा MPs की सेलरी से हमें पैसा जमा हुआ हमने मास डोनेशन प्रोग्राम चलाया कॉंग्रेस पार्टी का किसी ने सो रुपे, किसी ने तेरा सो रुपे, किसी ने तेरा हजार रुपे पार्टी को दिया और यही वही सारा पैसा था जो हमने मास डोनेशन से जो है जमा किया था तो इस सारे पैसे पे जो है को है सीज कर दिया गया अब फारम बरने का टाइम 27 को फुस्ट भेजगा है उसके बाद continuously फारम बरने का टाइम है तो ये बात आया हो रही है कि किस तरीके से पूरे सिस्टम को क्लैप्स किया है मोजी सरकार में दूसरा कॉंग्रेस पार्टी कोर्ट्स में चली गई हमें कोर्ट्स पे बड़ा बरुसा है पूरा बरुसा है लेकिन केस चलेगा हमें पता है कि हमारे ऑन्रेबल कोर्ट हमारे एकाउंट्स बोल देंगे और अगर उसमें एक मीना डेड़ मीना टाइम लग गया ताब तक एलेक्शन खतम होंगे फिर हमें उस पेसे का क्या करना हर पूलिटिकल पार्टी को इंकम टेक्स से एग्जेम्ट किया जाता है कोई पूलिटिकल पार्टी इंकम टेक्स नहीं देती लेकिन पहली बार कांग्रेस पार्टी ने कभी नहीं चला तो हम ओनरेबल सुब्रीम कोर्ट से एलेक्शन कमिशन से यह अपील करते हैं कि इमिजेटली इस पे कोई ना कोई नजर दी जाए और हमारा जो पैसा है वो रिलीज किया जाएगा दूसरा यह है कि आपने देखा एलेक्टरियल बॉ ओनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने निगाला एक बहुत बड़ा गुटाला जिसमें सबसे ज़्यादा पैसा जो है बीजेपी ने लुटा है लोगों से और उन कॉम्पनियों से दोनेशन वाली वो कॉम्पनिया है जिनके उपर शाम को एडी का रेट डाला गया और सुबा पैस अब क्या लोग नाम देते हैं